नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सौरभ एजुकेशन प्रो में। तो आज हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे 18 और 19 July के MCQs। Actually कल मैं किसी कारण की वजह से क्लास नहीं ले पाया था, तो कल के MCQs भी आज ही डिस्कस करूंगा इसी सेशन में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो पहला MCQ है, Who has inaugurated Smriti Van at Dehradun? Dehradun में स्मृति वन का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया है उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने। तो इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Smriti Van was inaugurated by Uttarakhand chief minister CM Trivendra Singh Rawat at Asthal village of Dehradun district in the memory of late Jeet Singh Negi, a famous folk singer. इसके हिंदी में भी देख लेते हैं। स्मृति वन का उद्घाटन उत्तराखंड के मुख्यमंत्री CM Trivendra Singh Rawat ने देहरादून जिले के अस्थल गांव में स्वर्गीय जीत सिंह नेगी जी की याद में किया है, जो कि हरेला उत्सव के दिन राज्य के प्रसिद्ध लोक गायक थे, जिन्होंने लगभग 3.5 लाख युवा पौधे लगाए थे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो which bank has sanction ₹795 crore to West Bengal to reconstruct infrastructure which was damaged by cyclone Amphan? तो किस बैंक ने पश्चिम बंगाल को चक्रवात अम्फान से क्षतिग्रस्त हुए बुनियादी ढांचे को पुनर्निर्माण के लिए 795 करोड़ रुपए की मंजूरी दी? तो ये दी है नाबार्ड बैंक ने। इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Fund of 795 crore has been sanctioned by National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD to West Bengal to reconstruct infrastructure which was damaged by cyclone Amphan. Okay, Hindi में देख लेते हैं। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड द्वारा 795 करोड़ रुपए का फंड पश्चिम बंगाल को प्रदान किया गया है, जो कि चक्रवात अम्फान द्वारा क्षतिग्रस्त ढांचे के पुनर्निर्माण के लिए था। तो जो नाम अम्फान तूफान है वो थाईलैंड के द्वारा दिया गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। CBSE collaborates with which organization to integrate artificial intelligence in the high school curriculum? So CBSE high school पाठ्यक्रम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को एकीकृत करने के लिए किस संगठन के साथ सहयोग किया है? तो ये किया है IBM के साथ। तो इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The Central Board of Secondary Education CBSE has partnered with the International Business Machine Corporation IBM for integrating artificial intelligence in the curriculum of high schools for the academic year 2020-2021.
तो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड CBSE ने शैक्षणिक सत्र 2020-2021 के लिए हाई स्कूलों के पाठ्यक्रम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को एकीकृत करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मशीन निगम IBM के साथ भागीदारी की है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। Who has been appointed as the first woman prime minister of Gabon? Gabon की प्रथम महिला प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है रोज क्रिस्टीन ओसुका रपोंडा को। इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो President of Gabon Ali Bongo Ondimba appointed Rose Christine Ossouka Raponda as the first woman prime minister of Gabon. Okay, तो इसको हिंदी में देख लेते हैं। गैबॉन के राष्ट्रपति अली बोंगो ओडिम्बा ने रोज क्रिस्टीन ओसुकू रपोंडा को गैबॉन की प्रथम महिला प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। इन्होंने जूलियन निगोबिले की जगह ली है। वह 2009 से बोंगो प्रेसिडेंसी के तहत छठे प्रधानमंत्री हैं। Raponda Gabonese Institute of Economy and Finance से सार्वजनिक वित्त में अर्थशास्त्री के रूप में सेवारत हैं। रपोंडा ने 2012 में बजट मंत्री के रूप में काम किया है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। Who has been conferred with the USIBC Global Leadership Award this year? तो इस वर्ष USBIC Global Leadership Award से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है नटराजन चंद्रशेखरन को। तो टाटा ग्रुप के chairman Natarajan Chandrasekaran and Lockheed Martin CEO Jim Taiclet conferred with the USIBC Global Leadership Award this year. Okay, Tata समूह के अध्यक्ष नटराजन चंद्रशेखरन और लॉकहीड मार्टिन के CEO Tim टेलेट ने इस साल USIBC global leadership award से सम्मानित किया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Which country recipients won the International Press Freedom 2020 का अवार्ड किसे मिला है? तो ये मिला है बांग्लादेश, ईरान, नाइजीरिया और रशिया के लोगों को। तो ये इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The International Press Freedom Award 2020 has been announced by the Committee to Protect Journalist. तो इन जर्नलिस्ट को मिला है ये, किन किन को? तो ये मिला है ईरान से मोहम्मद मोसाद, बांग्लादेश से साइदुल आलम, नाइजीरिया से डापो फ्लोरोनुमी और रूस से स्वेतलाना प्रकोपिएवा को ये पुरस्कार मिला है। ये चार पत्रकार हैं जिन्हें अपनी रिपोर्टिंग के लिए गिरफ्तारी या आपराधिक मुकदमा चलाने जैसी कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
Pakistan and blank sign an agreement for the 700 megawatt hydel power project. Pakistan और किस देश ने 700 मेगावाट की हाइडल पावर परियोजना के लिए एक समझौता किया है? तो किया है पाकिस्तान और चाइना ने। तो इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो Pakistan and China have collaborated for the 700 megawatt Azad Pattan hydel power project in Sudhnoti district of Pakistan occupied Kashmir of the bank of Jhelum river. तो पाकिस्तान और चीन ने झेलम नदी के किनारे स्थित पाक अधिकृत कश्मीर POK के सुनोधी जिले में 700 मेगावाट की आज़ाद पट्टन हाइडल बिजली परियोजना के लिए सहयोग किया है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। The theme of World Day for International Justice is. अंतर्राष्ट्रीय न्याय के लिए विश्व दिवस की विषय क्या है? तो ये है empower international justice and promotes victims right. तो इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो World Day and International Justice is celebrated on 17th of July every year to recognize the strengthening of system of international justice and also to promote victim rights. तो अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस के लिए विश्व दिवस हर साल 17 जुलाई को मनाया जाता है ताकि अंतर्राष्ट्रीय न्याय की सुदृढ़ व्यवस्था को पहचाना जा सके और पीड़ितों के अधिकारों को बढ़ाया जा सके। इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय ICC के महत्व के बारे में एक स्पष्ट स्केच तैयार करना है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। तो Neela Satyanarayan passed away recently, who has served as the Maharashtra first women. तो ये नीला सत्यनारायण जी का हाल ही में निधन हो गया है, जिन्होंने महाराष्ट्र की पहली महिला खालिस्तान के रूप में सेवा की थी। किस चीज़ के रूप में की थी? इलेक्शन कमिश्नर के रूप में। तो ये महाराष्ट्र की फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर थी, तो इनका निधन हो गया है। इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो Neela Satyanarayan Maharashtra first women election commissioner passed away recently in Mumbai. She was a former IAS officer. She was appointed as the Maharashtra first woman election commissioner in 2009 and she served the post till 2014. तो इनकी कोविड-19 से डेथ हो गई है। ओके, इसको हिंदी में देख लेते हैं। तो महाराष्ट्र की प्रथम महिला चुनाव आयुक्त नीला सत्यनारायण का हाल ही में मुंबई में निधन हो गया है। वह एक पूर्व IAS अधिकारी थी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। Who has launched the first online Nishtha program? किसने पहली बार ऑनलाइन निष्ठा प्रोग्राम की शुरुआत की है? तो ये की है श्री रमेश पोखरियाल निशंक एंड संजय धोत्रे ने। तो इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं।
The Union HRD Minister Shri Ramesh Pokhriyal Nishank ji and Minister of State for HRD Shri Sanjay Dhotre in Andhra Pradesh have launched the first online Nishtha program. तो इसको हिंदी में देख लेते हैं। तो केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और आंध्र प्रदेश के मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री श्री संजय धोत्रे ने पहला ऑनलाइन निष्ठा प्रोग्राम शुरू किया है। निष्ठा का उद्देश्य एकीकृत परीक्षण के माध्यम से स्कूली शिक्षा के गुणवत्ता में सुधार करना है। दीक्षा और Nishtha portal National Council of Educational and Research NCERT द्वारा ऑनलाइन निष्ठा कार्यक्रम का संचालन करेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। India's first cable stayed railway bridge Ajikhad bridge will be built by. तो भारत का पहला केबल स्टे रेलवे पुल अजीखाद ब्रिज किसके द्वारा बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा KRCL के द्वारा। India's first cable stayed railway bridge Ajikhad bridge will connect Katra and Reasi in Jammu and Kashmir. This bridge is being developed by Konkan Railway Corporation Limited KRCL। Okay, तो भारत का पहला cable stayed railway bridge Anjikhad bridge Katra और रायसी को जम्मू कश्मीर से जोड़ेगा। यह पुल कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड KRCL द्वारा विकसित किया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो which forest will be upgrade to a wildlife sanctuary. तो किस जंगल को वन्यजीव अभ्यारण्य में अपग्रेड किया जाएगा? तो ये किया जाएगा पोबा को, पोबा फॉरेस्ट को। तो the Poba forest reserve of Assam will be upgraded as the wildlife sanctuary. तो असम के पोबा आरक्षित वन्य को वन्य अभयारण्य के रूप में उन्नत किया जाएगा। जोनाई के लखीमपुर और धोमाजी और माजुली जिलों के वरिष्ठ अधिकारियों ने संयुक्त निर्णय ये लिया है। पोबा रिजर्व फॉरेस्ट 10,522 हेक्टेयर क्षेत्र में है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। The book titles the Tangems has been released by. The Tangems नाम की पुस्तक किसके द्वारा जारी की गई है? तो ये की गई है पेमा खांडू जी के द्वारा। Arunachal Chief Minister Pema Khandu release the book title the Tangems an anthologistic study of this critically endangered group of Arunachal Pradesh. तो अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू जी ने अरुणाचल प्रदेश के संकटग्रस्त लुप्तप्राय समूह का the Tangems and anthologistic studies नाम से एक पुस्तक का विमोचन किया है। यह पुस्तक अरुणाचल प्रदेश के गंभीर रूप से लुप्तप्राय भाषण समुदाय के जीवन पर आधारित है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं।
Who has been elected as the new president of Suriname? Suriname के नए राष्ट्रपति के रूप में किन्हें चुना गया है? तो ये चुना गया है इंडियन ओरिजिन चंद्रिका प्रसाद चैन को। इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Indian origin police chief of Suriname Chandrika Prasad Chan Santokhi become has the new president of South American country Suriname. तो सूरीनाम के भारत मूल के पुलिस प्रमुख चंद्रिका पारस चैन संतोखी दक्षिण अमेरिका देश के सूरीनाम के नए राष्ट्रपति बने हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, ज़्यादा एक्सप्लेन की जरूरत नहीं है इसमें। Who has inaugurated the digital Indo Italian business mission of food processing? खाद्य प्रसंस्करण पर digital Indo Italian business mission का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया है हम हरसिमरत कौर बादल जी ने। इसके लिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The digital Indo Italian business mission on food processing has been inaugurated by the Union Minister of Food Processing Harsimrat Kaur Badal. तो खाद्य प्रसंस्करण पर digital Indo Italian business mission का उद्घाटन केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने किया है। फलों और सब्जियों, दूध, अनाज, डेयरी, बॉटलिंग और पैकेजिंग को मिशन के प्रमुख क्षेत्रों के रूप में चुना जाता है। भारतीय मेगा फूड पार्कों और कृषि निर्यात का क्षेत्र में निवेश करेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। FIFA World Cup 2022 to be held in. FIFA World Cup 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कतर में, और कतर की राजधानी है Doha. The Federation International the Football Association announced that the 2022 World Cup would be held in Qatar. This tournament will be the first World Cup to be held in Arab world and it will be the first tournament in a Muslim majority country. The World Cup will be involve 32 teams. तो Federation International the Football Association ने घोषणा की है कि 2022 के विश्व कप कतर में आयोजित किया जाएगा। यह टूर्नामेंट अरब विश्व में आयोजित होने वाला पहला विश्व कप होगा और यह एक मुस्लिम बहुल देशों में पहला टूर्नामेंट होगा। विश्व कप में 32 टीमें शामिल होंगी। तो ये फीफा वर्ल्ड कप होता है जो फुटबॉल का, ये आयोजित किया जाएगा 2022 का, कहाँ? कतर में। Which scheme is called the new avatar of Vande Bharat Mission? किस योजना को वंदे भारत मिशन का नया अवतार कहा गया है? तो ये क्या कहा गया है एयर बबल को। इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं।
The term air bubble was created during COVID-19 pandemic. It refers to the connectivity between specific regions in the world where people are facing major problem due to the spread of COVID-19 infection. तो एयर बबल शब्द कोविड-19 बीमारी महामारी के दौरान बनाया गया है। यह दुनिया में विशिष्ट क्षेत्रों के बीच कनेक्टिविटी को संदर्भित करता है जहां लोग कोविड-19 के संक्रमण के प्रसार के कारण बड़ी समस्याओं का सामना कर रहे हैं। इसमें मैं अलग से एक लेक्चर लाऊंगा। एयर बबल एक होता है कि जैसे हमने बनाया है इसके साथ में फ्रांस और यूएसए के साथ में एयर बबल, सिर्फ हम मतलब उन्हीं देश की फ़्लाइटों को रिज्यूम करेंगे फ्रांस और यूएसए की, तो एक एयर बबल बन जाएगा। मीन्स एयर ट्रैफिक को हम कंटिन्यू कर देंगे इन दो कंट्रीज़ के लिए। तो मैं इसके लिए अलग से सेशन लाऊंगा कि एयर बबल्स क्या होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Recently the Cochin Shipyard Limited has signed a contract with the ASKO Maritime Norway to build. हाल ही में कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने नॉर्वे के एस्को समुद्री के साथ एक अनुबंध हस्ताक्षर किया है। किस चीज़ के लिए? ऑटोनॉमस इलेक्ट्रिक फेरीज के लिए। तो इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The Cochin Shipyard Limited has collaborated with ASKO Maritime of Norway to build electric ferries. Okay, तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने नॉर्वे के एस्को मैरीटाइम के साथ मिलकर इसका इलेक्ट्रिक फेरीज का निर्माण के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। नॉर्वे सरकार ने इस परियोजना के लिए धन उपलब्ध कराया है। परियोजना का उद्देश्य सामानों का उत्सर्जन मुक्त परिवहन प्रदान करना है। Cochin Shipyard Limited Kochi water metro के लिए पहले से ही 23 इलेक्ट्रिक बोट का निर्माण कर रहा है। यह भारत के सबसे बड़े शिप बिल्डरों में से एक है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। तो who has inaugurated the fifth edition of Aerospace and Defence Manufacturing Technology Conference in Delhi. Delhi में एरोस्पेस और रक्षा विनिर्माण प्रौद्योगिकी सम्मेलन के पांचवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया श्रीपद यशो नायक जी ने। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो Shripad Yesso Naik inaugurated the fifth edition of Aerospace and Defence Manufacturing Technologies Conference in Delhi. The objective of this conference is to promote Atmanirbhar Bharat mission. तो श्रीपद यसो नायक जी ने दिल्ली में एरोस्पेस और रक्षा विनिर्माण प्रौद्योगिकी सम्मेलन के पांचवें संस्करण का उद्घाटन किया है। सम्मेलन का उद्देश्य आत्मनिर्भर भारत मिशन को बढ़ावा देना है। तो Tamil Nadu Technology Development and Promotion Centre, Society of Indian Defence Manufacturer and NCI ने संयुक्त रूप से वेबिनार का आयोजन किया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। India and Israel signed recent agreements to deal with. तो भारत और इजराइल ने निपटने के लिए हाल ही में समझौते हुए किससे कौन सा समझौते पर किस चीज़ की मतलब किस चीज़ से निपटने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया, तो यह किया है साइबर क्राइम से निपटने के लिए भारत और इसराइल ने। तो इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो India and Israel signed agreement to expand their collaboration in dealing with cyber crime. The agreement was signed between the Director General of Israel National Cyber Directorate and India's Ambassador to Israel Sanjeev Singla. Okay, तो भारत और इजराइल ने साइबर खतरों से निपटने के लिए अपने सहयोग का विस्तार करने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया है। इजराइल के राष्ट्रीय साइबर निदेशालय के महानिदेशक और इजराइल में भारत के राजदूत संजीव सिंगला के बीच समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो ये था आज का सेशन। अगर जो आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप अगर जो किसी और टॉपिक पर भी वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। Thank you so much.